Hello friends, welcome back to my channel creative home maker में आप लोग का स्वागत है। मैं हूं प्रीति और आप देख रहे हैं Creative home maker, जो कि मेरे चैनल का नाम है। आज मैं लेकर के आई हूं नवरात्रि पूजा की पूरी सामग्री और क्या-क्या चीज़ों की ज़रूरत हमें होती है नवरात्रि के टाइम पर, पूजा पाठ में किन-किन सामग्री की आवश्यकता होती है, हवन के हवन से रिलेटेड, पूजा से रिलेटेड और माता जी की सारी सामग्री जो कि मैं ख़रीद करके लाई हूँ। तो मैंने सोचा कि एक छोटा सा वीडियो आप लोगों के लिए भी बना दूँ, क्योंकि मैं सारा सामान जो लेकर के आई हूँ वो सब मैं अभी व्यवस्थित कर रही थी, जमा करके रख रही थी। तो सोचा कि आप लोग को भी दिखा दूँ कि मैं क्या-क्या सामान लेकर आई हूँ और नवरात्रि में किस तरीके से मैं पूजा करती हूँ। तो फ्रेंड्स, नवरात्रि से जुड़े कई पूजा पाठ के वीडियो मेरे चैनल पर डले हुए हैं। अगर आप लोग इंटरेस्टेड हैं पूजा पाठ से रिलेटेड वीडियो देखने के लिए तो आप लोग मेरे चैनल पर आकर के देख सकते हैं। और जिन लोगों को अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, जिन लोगों ने, वो लोग ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा मेरे इस चैनल को। और इस चैनल पर मैं पूजा पाठ और डेली व्लॉग से रिलेटेड वीडियो डालती रहती हूँ, तो फ्रेंड्स ज़रूर देखिएगा मेरे इस चैनल को। और पूजा पाठ से रिलेटेड अधिकतर वीडियो मैं इस चैनल पर डालती हूँ। अभी नवरात्रि स्टार्ट होने वाली है, तीन से चार दिन रह गए हैं, तो मैंने सोचा कि आप लोगों के लिए ये वीडियो भी लेकर के आऊँ। और पूजा के दिन भी मैं आप लोगों के लिए पूरे नौ दिन की पूजा और दशहरे की पूजा का भी वीडियो लेकर के आऊँगी। तो आप बेल आइकन के साथ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलिए फ्रेंड्स, देर ना करते हुए फटाफट से मैं दिखाती हूँ कि क्या-क्या सामग्री मैं लेकर के आई हूँ पूजा पाठ से रिलेटेड और क्या-क्या चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, वन बाई वन मैं आप लोग को दिखाती हूँ।
तो फ्रेंड्स, ये रही सारी एक इकट्ठा की हुई सामग्री, वन बाय वन मैं आप लोग को दिखाती जाती हूँ। और ये सारी सामग्री अभी हमें पूजा में लगने वाली है, पूरे नौ दिन में ये सामग्री लगेगी। और इकट्ठा मैं सामान लेकर के आती हूँ। तो देखिए, पहला है ये अगरबत्ती। अगरबत्ती के दो पैकेट हैं, तो मैं एक आप लोग को दिखा देती हूँ। सुगंध वाली अगरबत्ती होनी चाहिए। मैं हमेशा इसी टाइप की अगरबत्ती खुशबू वाली ही यूज़ करती हूँ, तो वो ये रही। और ये सुहाग का सामान है जो कि अलग-अलग माताओं को चढ़ाया जाएगा। और ये देखिए, तो ये पैकेट में मिल जाता है इकट्ठा ही, तो ये इकट्ठा ही लेकर के आती हूँ मैं। ये मेहंदी के कुछ पैकेट्स हैं जो कि एक साथ ही ले आती हूँ। अभी करवा चौथ वगैरह भी आ रही हैं तो उसके हिसाब से भी मैं इकट्ठा ही ले आती हूँ सारा पैकेज। तो ये रहा सुहाग वाला सामान, अलग से भी है। और ये देखिए मटकी है, ये कलश की स्थापना के लिए भी काम आएगी, ज्वारे बोने के काम भी आएगी। तो आप जिस रूप में इसे ले सकते हैं उस रूप में ले सकते हैं, इसको कलश की स्थापना में भी काम में आती है। तो ये मटकी मैंने एक एग्जाम्पल के रूप में दिखाई है। और ये हैं बत्तियाँ जो कि हमें लगने ही वाली हैं, वैसे भी नॉर्मली बत्तियाँ डेली यूज़ में आती ही हैं, तो मैं इकट्ठी ही ले आती हूँ। तो ये देखिए, अभी ये सारे बत्तियों के पैकेट हैं, लंबी वाली बत्ती है और ये है तो गोल बत्ती और लंबी बत्ती बनी बनाई लेकर के आती हूँ मैं। घर में बनाने का बिल्कुल टाइम नहीं रहता है, तो बनी हुई बत्तियाँ हैं। और ये हैं पूजा वाले चावल जो कि बिल्कुल सेगा दाना होता है। तो इसमें मैं इकट्ठा ही ले आती हूँ एक किलो, थोड़ा सा मैंने निकाल करके अलग रख लिया है, बाकी मैंने अलग डिब्बे में भर करके रख लिया है। तो बस मैं निकाल करके जमा ही रही थी सामान, तो मैंने सोचा दिखा दूँ आप लोगों को भी। और यह है चिरौंजी, चिरौंजी मतलब कि मेवा जो कि भोग में काम आएगा। और ये सारी सामग्री मैंने अलग-अलग डिब्बों में भर दी है, तो बस मैं वो थाली में रख के एक साथ दिखा रही हूँ आप लोगों को, अलग-अलग निकाल के दिखाऊंगी। ये है सुपारी, पूजा वाली सुपारी होती है जो कि स्थापना, नवग्रह स्थापना और भी चीज़ों में काफ़ी काम आएगी। तो आधी मैंने निकाल करके रख ली है, आधी और अलग पैकेट में रखी हुई है पैक। और फ्रेंड्स इसमें गेहूं हैं जो कि पूजा में काम में आते हैं, तो बस गेहूं भी इस बॉक्स में भर लिए हैं मैंने ऊपर थोड़े से, बाकी अलग पैकेट में रखे हुए हैं। और ये है कलावा, तो पूजा पाठ में कलावा लगेगा ही, तो ये थोड़ा सा अलग निकाल करके रख लिया है मैंने और बाकी अलग रखा हुआ है मैंने बाकी। और ये है गंगा जल और गौमूत्र, जो कि देसी गौमूत्र है। गौमूत्र सब चीज़ों को पवित्र करने के लिए बहुत ज़रूरी होता है और गंगा जल है ये। तो गंगा जल कहाँ से मिलेगा, तो हम लोग तो पतंजलि की दुकान पे जाते हैं, वहाँ से ले आते हैं पतंजलि की शॉप से। और ये है कुमकुम, ये अलग-अलग कलर में आते हैं, तो ये इस कलर वाला कुमकुम है। कुमकुम, रोली, अक्षत, ये सारी चीज़ें हैं इसमें। तो ये है अष्टगंध, अष्टगंध का ये बहुत ही अच्छा सा ब्रांड है और ये हमेशा मैं यूज़ करती हूँ, बहुत ही अच्छा आता है। ये ये देखिए ऑरेंज कलर वाला अक्ष, ये है अष्टगंध। फ्रेंड्स थोड़ी सी मेरी आवाज़ सही से नहीं आ रही होगी क्योंकि मेरा गला ख़राब है, और ये वाला मैं हमेशा यूज़ करती हूँ तो बढ़िया रहता है ये। और इसके अलावा ये चंदन है, ये सूखा चंदन है, इसको पानी में घोल करके यूज़ किया जाता है। तो इसकी भी दो डिब्बी लाई थी मैं। ये देखिए ये इस टाइप का रहता है, इसको पानी में घोल लो और बढ़िया सा भगवान के ऊपर लगाओ, खुद भी लगा सकते हैं अपने तिलक। और चंदन भी मेरे पास चार तरीके के हैं, वो मैं सब आपको दिखाने वाली हूँ। और ये है लाल वाला कुमकुम, ये देखिए सिंदूर भी है, और ये ये भी है सिंदूर जो देवी को चढ़ाया जाता है। तो मैं ये अलग से डिब्बियों में भर करके रख लेती हूँ, जो भी प्लास्टिक के कंटेनर होते हैं मेरे पास। तो और ये है चंदन है जो कि कान्हा जी के लिए रहता है। पूरा ये गीला वाला चंदन आता है, इसे तीली से बस कान्हा जी को रोज़ लगाती हूँ मैं, तो वही वाला चंदन है ये। बहुत ही अच्छी खुशबू आती है और सिर में लगाने पर बहुत ही ठंडक देता है। और इसमें इस छोटे से डिब्बे में मैंने हल्दी भर करके रखी है, जो कि हाथ से कुटी हुई वाली हल्दी होती है, पूजा में इस्तेमाल होती है, वो वाली है। बाकी छोटे छोटे डिब्बों में मैं भर के रख लेती हूँ कि डेली यूज़ में काम में आए। और ये वाला कुमकुम भी है और इसमें सारी जो गुलाल, सिंदूर और ये सारी चीज़ें हैं, रोली वगैरह सारी चीज़ें इसमें भर करके रखी है थोड़ी थोड़ी मैंने कि पूजा के करते टाइम थाली में अलग से निकालना नहीं पड़ता है मुझे, इसी में से मैं यूज़ कर लेती हूँ। और ये सब पैकेट में भी आते हैं, तो ये छोटे छोटे पैकेट्स भी अलग से लेकर के आई थी मैं कि जब उसके ख़त्म हो जाते हैं तो ये डायरेक्ट मैं उसमें डाल लेती हूँ, तो ये ज़्यादा इजीली हो जाता है मेरे लिए। और ये है जो महावर है, महावर मतलब कि आलता, जो कि पूजा में चढ़ाया जाएगा। और ये है हल्दी, जो कि खड़ी हल्दी की ज़रूरत पड़ेगी हमें। और ये है इत्र, इत्र भी पूजा में यूज़ होता है, माता को ज़रूर चढ़ाएं आप पूजा में। और फ्रेंड्स ये सारी चीज़ें तो हो गई हैं, अभी कुछ चीज़ें और बाकी हैं। ये है कलावा, कलावा भी एक ये बंडल अलग से है और बाकी अलग से रखा हुआ है बड़ा बंडल। और ये है इलायची और लौंग, जो कि हमें ज़रूरत पड़ने वाली है नवरात्रि में काफ़ी, तो इलायची और लौंग है ये। और इसके अलावा भी कई चीज़ें और हैं जो मैं आपको दिखाऊंगी। वीडियो थोड़ा लंबा हो जाएगा, लेकिन सारी चीज़ें पूजा में यूज़ होती हैं तो वही हैं। और ये देखिए लौंग है। ये सारी चीज़ें मैं डब्बों में अलग से भर के रख लेती हूँ कि अलग से ट्रांसपेरेंट डब्बों में दिख जाता है, तो ज़्यादा ढूंढने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। ये सारा पूजा के पास, मंदिर के पास ही ये सारा सामान रहता है। और ये है गुला गूगल और हमारा लोबान और गूगल दोनों चीज़ें हैं इसी में, इस बॉक्स के अंदर। तो मैं पैकेट में अभी उसको फोड़ना भी है मुझे, पाउडर बेस में बनाना है ताकि जल्दी जल्दी वो काम में आ जाए, तो मैं इसे बारीक करके रख लेती हूँ। ये धूप बत्ती का बड़ा पैकेट, ये से दो पैकेट लग जाते हैं मुझे, करीब दो महीने पूर जाते हैं मुझे, तो मैं एक साथ ही सामान लेकर के आती हूँ। तो धूप बत्ती ये है, इसमें अच्छी खासी निकल जाती है खूब सारी, तो इसे भी मैं डिब्बे से अलग करके निकाल के रखूँगी। और ये है हवन सामग्री जो कि मिक्स में आती है, इसके बिना पूजा इम्पॉसिबल है। हवन करना तो ज़रूरी होता है प्रतिदिन, अगर आप व्रत रख रहे हैं नौ दिनों का तो नवरात्रि में। और ये है जनेऊ, जनेऊ मैं अलग से रखती हूँ। तो ये देखिए कुछ तो मेरे पास बहुत सारी जनेऊ लेकर के आई थी, तो सब मैं इस बॉक्स के अंदर रख देती हूँ इकट्ठी। और इकट्ठी तो नहीं है वैसे, अभी नई जो लाई हूँ वो अलग रखी है, ये पुरानी ही अभी इतनी रखी हुई थी कि मैंने नई को नहीं निकाला है, वो पॉलीथीन में पैक रखी है, तो उसे तो अलग ही रहने दूँगी। अभी ये इन्हें ही यूज़ में लूँगी जो अभी रखी हुई हैं।
तो इस तरीके से ऑर्गेनाइज़ करके रख लेती हूँ मैं बॉक्सेस में। और ये देसी वाला चंदन है, रियल वाला चंदन है, जो कि ये पत्थर के ऊपर घिसने पर ये अच्छे से निकलता है। तो ये रियल चंदन है, इसे यूज़ करती हूँ मैं अधिकतर। और फ्रेंड्स ये है शहद। शहद भी अभी मेरा ये पूजा वाला रखा हुआ था तो मैंने नया नहीं खोला है, नया भी रखा हुआ है छोटी बॉक्स में। और ये माचिस है, माचिस के बिना तो पूजा की ही नहीं जाएगी। और फ्रेंड्स नारियल है, नारियल भी पांच लगेंगे तो मैंने अभी दो ही निकाले हैं ऊपर, बाकी सब मैंने अलग रख दिए हैं। और ये पंचमेवा है, पंचमेवा भी पूजा में आएगा, ज़रूरी काम है पंचमेवा का। नारियल तो लगेंगे ही, एक कलश में लगेगा, एक चढ़ाने में लगेगा और और भी लगेंगे। और फ्रेंड्स मेन चीज़ ये हैं जो कि चुनरियाँ हैं। और आप बोलोगे इतनी सारी चुनरियाँ किस काम की हैं, तो ये बहुत ही काम की चुनरियाँ हैं, क्योंकि चुनरियाँ मैं मंदिर में भी चढ़ाती हूँ और वैसे भी तो बहुत सुंदर सुंदर सी चुनरियाँ हैं, ये देख सकते हैं आप। आप लोगों ने तो मेरे घर का मंदिर देखा ही होगा, बहुत सारी मूर्तियाँ और फ़ोटो रखी हुई हैं मेरे यहाँ, तो सब पर मैं चुनरी चढ़ाती भी हूँ। और ये कुछ बिछाने के लाल कपड़े हैं, कुछ चढ़ाने के लिए भी रखे हुए हैं और भी मेरे पास कोरे रखे हुए थे तो वो भी निकालना है मुझे। और देखिए कितनी सुंदर सुंदर चुनरियाँ लेकर के आई हूँ मैं, तो बहुत ही अच्छी हैं और छोटी छोटी हैं, क्योंकि मेरी फ़ोटो वगैरह छोटी छोटी हैं तो सब पे एक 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 उड़ाना भी रहता है मुझे। तो नवरात्रि में तो नई चुनरी माता को उड़ाई जाएगी, तो बस उस हिसाब से मैं लाती हूँ। और ये देख सकते हैं आप अलग अलग हैं, ये बड़ी चुनरी है तो बड़ी चुनरी मंदिर के हिसाब से हो, हो जाती है। ये देख सकते हैं बहुत ही काफ़ी सुंदर सुंदर सी चुनरियाँ हैं। तो अभी पूरा डिटेल में तो मैं अच्छे से बता नहीं पाऊँगी खोल खोल के, कुछ छोटी कुछ बड़ी इस टाइप की चुनरियाँ हैं, सब अलग अलग डिज़ाइन के अलग अलग कलर की लेकर आई हूँ। ये नेट की है, ये काफ़ी बड़ी है, जैसे हम लोग ओढ़ते हैं उतनी बड़ी है। और ये आसान है बिछाने का, तो इसे हम नीचे बिछा सकते हैं। तो इसे आसन के ऊपर बिछाने के लिए लेकर के आई हूँ, बहुत ही सुंदर लग रहा था। तो मैंने क्या सोचा कि पिंक कलर भी बिछा सकते हैं, लाल कलर का कपड़ा भी बिछा सकते हैं। करवा चौथ और पूजा पाठ में ज़रूरी होता ही है कुछ बिछाना, तो बस इतना ये सामान था। और इसके अलावा भी और एक्स्ट्रा सामान और है बहुत सारा। ये देखिए गुड़ है जो कि पूजा में काम आने वाला है, तो गुड़ के ऐसे डिली वाला गुड़ लेकर के आई हूँ जो कि फटाफट से हम चाकू से काटें और यूज़ करें, क्योंकि फोड़ने का टाइम नहीं रहता है पूजा पाठ के टाइम पे। तो बस इस तरीके से। और ये इस बॉक्स में मेरे भगवान के कपड़े वगैरह हैं। और ये देखिए ये उपले हैं जो कि हवन सामग्री के साथ आते हैं, जो कि शुद्ध गाय के गोबर से बनाए गए हैं। और ये उपले इस टाइप के होते हैं, इन्हें बस जलाओ और इसके ऊपर हवन करो, उस हिसाब से मैं लेकर के आती हूँ। बिल्कुल शुद्ध होते हैं ये, साफ़ सुथरे। और ये देखिए, और ये है भगवान के कपड़ों का ये डलिया, तो इसमें भी नए सारे कपड़े रखे हुए हैं। मैंने ये भी लेकर के आई थी तो मैंने इसमें रख दिए थे ऑर्गेनाइज़ करके। इस तरीके से कुछ आसन है, कुछ सिंहासन के ऊपर बिछाने के आसन है, कलश के नीचे रखने वाले आसन हैं, तो इस टाइप के हैं, कान्हा जी के आसन भी हैं। तो सारा पूरा बॉक्स ही नए कपड़ों से भरा हुआ है। सभी के पैकेट्स वगैरह निकाल करके मैंने इस तरीके से डाल दिए हैं ताकि बाद में मतलब पहनाते टाइम पे बार बार पैकेट नहीं खोलना पड़े मुझे। तो इस तरीके से मैंने इस बॉक्स के अंदर भर दिए हैं। बाकी पुराने कपड़ों का बॉक्स अलग है। और ये है ज्वेलरी बॉक्स, तो भगवान की सारी ज्वेलरियाँ इस बॉक्स में डाल दी है मैंने, जो कि माला है, मुकुट हैं, सारे देवी देवताओं के मुकुट्स वगैरह हैं और बांसुरी है कान्हा की, और ये सारी चीज़ें इस बॉक्स में रख दी है फ्रेंड्स। अगर आप लोगों को मेरा ये वीडियो काफ़ी अच्छा लगा हो, थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो, तो एक छोटा सा लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। पूजा पाठ से रिलेटेड कई वीडियोस मैं अपने इस चैनल पर डालती रहती हूँ, तो ज़रूर देखिएगा। नवरात्रि की नौ देवियों की कथा मैंने इस चैनल पर डाली हुई है, अगर आप लोग देखना चाहें तो आप ज़रूर देखिएगा फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स अभी ये वीडियो काफ़ी लंबा हो रहा है, इसके आगे का वीडियो मैं और जल्दी लेकर के आऊँगी और और भी अच्छे अच्छे वीडियोस आप लोग के साथ शेयर करूँगी। बहुत जल्दी अपना मंदिर भी शेयर करने वाली हूँ कि मैंने इस नवरात्रि पर किस तरीके से अपने घर का मंदिर सजाया है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स नवरात्रि में बहुत ही अच्छा सुंदर सा मंदिर सजाया है और ये सारी सामग्री है। इसके अलावा भी बहुत सी चीज़ें रह गई हैं जो कि मैं आप लोग को बहुत ही जल्दी दिखाने वाली हूँ और अपना मंदिर भी दिखाने वाली हूँ, तो जुड़े रहिएगा मेरे साथ। चलिए फ्रेंड्स, बाय बाय, टेक केयर।